गुरुवर प्रणाम, मैं संजय कुमार आज आया हूं ये बताने कि KendriyaVidyalayaSangathan में प्रिंसिपल की वैकेंसी आई है, उसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी है और कौन भर सकते हैं और कब से फॉर्म भरना शुरू होगा, कब खत्म होगा। StraightforwardClasses का एक लंबा अनुभव है। अभी अभी हम लोग प्रिंसिपल इंटरव्यू पे काम कर रहे हैं, पीछे रिटर्न पे किए, वाइस प्रिंसिपल यूपीएससी पे काम कर रहे हैं जो दिल्ली के लिए है, बिहार प्रिंसिपल से निकले हैं, प्रधान शिक्षक का चल रहा है। तो सब जगह हम लोगों ने कैसा किया है आप बहुत सारे जान पहचान के लोगों से भी पता कर सकते हैं। तो हम लोग नियमित क्लास KendriyaVidyalayaSangathan के सारी रिक्तियों पे करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को पहले देख लीजिए, हमारे ऑफिस से संपर्क कीजिए। क्लास ऐड ऐप बेस होगा और पूरे इंडिया में कोई कहीं से भी क्लास देख सकता है और साथ ढेर सारा स्टडी मटेरियल। तो चलिए बात करते हैं प्रिंसिपल का। तो ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म सबमिशन का डेट शुरू हो रहा है 5 दिसंबर से और ये खत्म होगा, लास्ट डेट है 26 दिसंबर 2020, यानी वर्ष दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी बाईस कई अर्थों में इतिहास बनाता जा रहा है। नई शिक्षा नीति आई जोरों से इंप्लीमेंट हो रही है, कोरोना से देश निकला है, सब जगह तमाम रिक्तियां हैं, आप इसका लाभ लें, बहुत अच्छी नौकरी है। और कोई भी जो क्राइटेरिया में रहेगा वो कहीं भी किसी भी संस्था में काम कर रहा है इस पद पे जो इसका क्राइटेरिया का वो इसके लिए एलिजिबल है। ये मत सोचिए कि केवल केंद्रीय विद्यालय के ही Teacher एलिजिबल है। तो चलते हैं एक एक करके बात करते हैं। टोटल रिक्तियां हैं 239, 239। दूसरी बात, रिक्तियां बढ़ाई घटाई भी जा सकती हैं। 239, जिसमें से अनरिजर्व कैटेगरी है 123, ओबीसी 64, एससी 35, एसटी 17 और फिजिकल कोटे के 8 लोग हैं, ओएच और एचएच फिजिकली चैलेंज। इसमें पे स्केल लेवल 12 का होगा, एज लिमिट 35 इयर्स से स्टार्ट, यानी मिनिमम जो 35 साल के हैं वही इसके लिए एलिजिबल हैं, और मैक्सिमम 50 इयर्स का होना भी चाहिए, क्योंकि 60 साल के बाद तो रिटायर करना है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है? Academic master degree recognise university से और एटलीस्ट 45% मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए जिस सब्जेक्ट में आपने मास्टर किया है। बीएड जरूर होना चाहिए। उसके बाद pension holding the analogous post of principal in central state government autonomous organisation और central state government in pay matrix 12, यानी मैंने पीछे भी बताया कि कोई भी व्यक्ति वो प्रिंसिपल के रूप में कहीं भी काम कर रहा हो, यानी परमानेंट प्रिंसिपल नहीं हुआ हो, चार्ज में हो और इस पेड मैट्रिक्स पे हो तो वो भी एलिजिबल है, चाहे वो सरकारी हो या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हो। दूसरा, जो वाइस प्रिंसिपल हो, असिस्टेंट Education ऑफिसर हो, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट या किसी भी ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन में, यानी वो दिल्ली में वाइस प्रिंसिपल हो, वो उत्तर प्रदेश में ट्वेल्थ तक के स्कूल का वाइस प्रिंसिपल हो या असिस्टेंट Education ऑफिसर हो और किसी भी सेंट्रल या यूटी के अंदर हो, और उसका पे मैट्रिक्स लेवल टेन होना चाहिए और at least year as a PGT and two years as a vice principal. क्या होना चाहिए कि pgt के रूप में पाँच साल का एक्सपीरियंस उसको चाहिए और वाइस प्रिंसिपल वो दो साल से हो और pgt एटलीस्ट फाइव ईयर रहा हो, उनको ये मौका मिलने जा रहा है। उसके बाद इसमें है कि person holding the post of pgt और lecture in central government paid matrix eight पर हो और at least eight year regular service हो, यानी जो केवल pgt हैं। अब इसमें कौन-कौन है, तो जो एक्टिंग प्रिंसिपल हैं पे बैंड ट्वेल्व में है वो हैं, वाइस प्रिंसिपल हैं, वाइस प्रिंसिपल में एटलीस्ट टू ईयर्स हैं और फाइव ईयर pgt हो, या डायरेक्ट pgt जा सकते हैं एट ईयर्स। बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दिल्ली में यूपीएससी ने टेन ईयर्स का दिया था, कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि eight years, thirty five year to fifty, बहुत बड़ा एज का एक स्पैन दिया गया है। और fifteen year combined regular service tgt, यानी अगर tgt भी है तो आप बन सकते हैं। Fifteen year combined regular service आपका tgt हो, पे मैट्रिक्स सेवन पे हो, और <clears throat> या pgt हो और पे मैट्रिक्स एट का हो। आप इसमें भी नॉलेज ऑफ कंप्यूटर जरूरी है। इसमें एक सबसे बड़ी सूचना यह है कि असिस्टेंट कमिश्नर, प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल, जो तीनों के लिए केवी ने कहा है कि इनके एग्जाम कंप्यूटर बेस्ड होंगे, सबके होंगे कंप्यूटर बेस्ड, लेकिन इनके तो केवल दिल्ली में होंगे। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है लोगों के लिए कि एग्जाम दिल्ली में होंगे और सारे एग्जाम इस बार केवी के कंप्यूटर बेस्ड होने जा रहे हैं। इसलिए पहले से समझिए और अच्छे तरह से अगर तैयार कीजिएगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड रेगुलर क्लास लेके आ रहा है तो हमारे दफ्तर से संपर्क कीजिए। जय हिंद।